नमस्कार दोस्तों, NTV Motivation YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों दुनिया में हर कोई अपनी एक अलग ही पहचान बनाना जाता है जोतिश शास्तर के अनुसार ऐसा माना जाता है किसी भी व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर उसके स्वाभाव, व्यक्तित और उसके भविष्य के बारे में काफी कुछ बताता है आज हम आपको कुछ ऐसे खास अक्षरों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में जियोतिष शास्त्र भी मानता है कि इन अच्छरों के नामबाली लड़कियां जनम से ही भाबुप, कोमल और साफ मन होती हैं जो कभी किसी का बुरा नहीं सोचती, दूसरों की मदद को आगे रहती हैं और अपने जीवन साथी से बेहद प्रेम और हर सुख दुख में उनका साथ निभाने बाली होती हैं तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इनी कुछ बिशेश नाम के अक्षरों के बारे में जराविस्तार से बताएंगे दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो नमबर एक ए नाम बाली लड़कियां दोस्तों जियोतिश शास्त्र के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जिनका भी नाम ए अच्छर से शुरू होता है बो लड़कियां मन की बहुत साप होती है इसके साथ ही काफी इमोशनल भी होती है ये विश्वास पात्तर होती है जिस कारड इन पर आसानी से यकीन किया जा सकता है ये अगर किसी से कोई बादा करती है तो अपने द्वारा किये गए हर बादे को पूरी सच्चाई और इमानदारी से निभाती है ये अपनी बातों और इरादों की पक्की होती है अपनी सहेंशेलता और सौमे ब्योहार से ये सब का दिल जीतने में माहिर होती है दोस्तों जियोतिश शास्तर के अनुसार जिनका नाम भी अच्छर से शुरू होता है ऐसी लड़कियां अधिक भाग्यशाली मानी जाती है ये सरल और दयालू स्वाभाव की होती है इस अक्षरबाली लड़कियां अपने जीवन साती को हमेशा खुश रखती है दूसरों के लिए इनके दिल में दया और इज़त की भाबना भरी होती है स्वाभाव से ये बेहत संबेदन शील होती है किसी को धोखा देने के बारे में नहीं सोचती घर और बाहर के कारियों में खुब दक्ष होती है इनका हस्मुक स्वाभाव सबको इनकी और आकरशित करने बाला होता है ये समाज में अपने अच्छे कारियों और बेवहारों के लिए जानी जाती है दोस्तों जिन लड़कियों का नाम डी अच्छर से शुरू होता है ऐसा कहा जाता है कि ऐसी लड़कियां बहुत अधिक भाग्यशाली होती है ये जिस भी घर में जाती है मा लक्षमी के आसीरवास से उस घर को स्वर्ग बना देती है और उस घर को धन दौलत और मान सम्मान से भर देती है ये दिल की साप होती है अपने शत्रू के लिए भी इनके दिल में कोई बहर नहीं होता कोई इनके साथ कितना भी बुरा क्यों ना करे ये फिर भी उसका बुरा नहीं सोंसती दूसरों की मदद करना इन्हें पसंद होता है खुद भले ही ये कितनी भी परेशानी से क्यों ना गुजर रही हो लेकिन इस बीच कोई जरूरत मंदा जाए तो ये उसकी मदद जरूर करती है और अपने ब्योहार से ये सब का दिल जीत लेती है दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रस कीजिए दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे एक ऐसी ही इंट्रेस्टिंग इंफॉर्मेटिब वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत